हलो सुदिंट्स वेलकम तो रीग मंत्र क्लासस बेटा काफे दिन बाद फिर से हम लोग आप कंटीनु कर रहे हैं तो चाप्टर नंबर हमने लास्ट एंग किया था 6 जो था अनाथमी अफ़ फ्लाव इंप्लांट्स हमने कर लिया है आज हम लोग 12th का 1st चाप्टर देख रहे 12th का है highly आपको पता है 50-60% आपका आता है 11th का लेकिन maximum जो directly asking questions होते हैं बेटा वो कहां से पूछे जाते हैं आपके? वो आपके पूछे जाते है 12th से 12th comparatively 11th का easier है ठीक है आपको क्या करना है? इंसी आटी अच्छे से गवर करनी है ताकि आप जैसे ही आपने दब questions देखो आपके mind में आजाए कि हाँ यह चीज मैंने बढ़ी है और इसकांसर यह है ठीक है? तो आज हम अपने 1st chapter स्टार कर रहे है reproduction in living organism तो यह chapter बिटा वैसे तो थोड़ा कम आदा है इसे बट लीट के purpose से इंस के purpose से काफे important chapter है weightage covering chapter है और कभी-कभी CBST में भी बहुत सारे questions इसमें पूछ लिए जाता है ठीक है? चलिए तो सबसे पहले क्या है बिटा? reproduction reproduction क्या होता है? बताईए देखो मैंने सबसे 1st lecture में बताया था बिटा? reproduction क्या होता है? reproduction होता है दुबारा से production होना ठीक है? पहले आप words को देखिए re plus production मतलब करी दुबारा से production होना तो कोई भी living organism जब अपनी progeny को produce करता है तो उसको हम कहते हैं reproduction ठीक है? the process of forming new individuals क्या कहलाता है बच्छो? reproduction ठीक है? चालो next होता है पीटा? asexual reproduction और sexual reproduction अब reproduction की भी क्या है? बचे? types होताई है there are two types of reproduction है asexual reproduction and second one sexual reproduction asexual reproduction क्या होता है बचे? asexual reproduction में और sexual reproduction में differences आप छोटी classes में पढ़किया है। तिक है। आपने पढ़ाता कि Asexual Reproduction क्या होता है। यहाँ पर एक Parent का moment होता है। यानि कि Only One Parent in moment है। Sexual Reproduction में Two Parent in moment होता है। यहाँ पर आपको White Osses देखने को मलती है। यहाँ पर आपको Vyosses देखने को मलती है। Next चीज हमने यहाँ पर पढ़ी थी कि जो Asexual Reproduction है वो क्या होता है। वहाँ पर आपके Clones का Production होता है। जो Offsprings होता है Asexual Reproduction में। यहाँ पर जितने भी Offsprings होता है वो कैसे होता है। एक दूसरे के Similar होता है। ठीक है। और आपने क्या पढ़ा। यहाँ पर आपको यहाँ पर Fertilization, Sin, Gammy यह सब चीज़े नहीं देखने को मिलती है। यह सब चीज़े आपको कहां देखने को मिलती है। Sexual Reproduction में। चलिए। आप मुझे एक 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 जामपल बताए। Asexual Reproduction का और Sexual Reproduction का। बताओ। Asexual Reproduction के कितने जार एक जामपल्स पढ़ चुके हैं बचो। आप Bedding देख लो, Regeneration देख लो, यह सब किसकी टाइपस है। यह सब Asexual Reproduction के टाइपस है। और Sexual Reproduction में क्या क्या होता है। Sexual Reproduction में जिसे हम लोग Pre-use कर रहे हैं अपनी Progenies को। तो वो किसका एक्जामपल होगा हमारा Sexual Reproduction का। तो यह चीज़े clear हो गई कि Reproduction क्या होता है। यह Sexual Reproduction क्या होता है। और Sexual Reproduction क्या होता है। चालो। बहुत अच्छे बच्छे। Examples, Differences, आपको बताओनी चाहिए क्या क्या होता है। चोटी classes में आप पढ़ चुके हैं। आपको हुवग देरियू में एसेक्शल में और सेक्शल में डिफरेंसेज लिखने हैं आपको आज। और जाके एक्जामपल सीखने हैं। चलो। सबसे पहले आता है बच्छे। अब हम descriptive forms में देख रहे हैं asexual reproduction अब asexual reproduction तो हमने पढ़ लिया कि चलो माम माम ने बताया कि एक-पेरिंट का इंवर्मेंट हो रहा है mitosis यहां पर देखने को मिल रही है यहां पर fertilization and gammy चीज़े नहीं देखने को मिलती और जो progenies का production होता है वो कैसे होता है? वो क्या होता है? बच्छे, clones होता है अब clones क्या होता है? clones जो होता है, वो morphologically or genetically similar individuals होता है suppose that अगर asexual reproduction में आप कोई भी mode देख लो, चाया fragmentation, fission budding, कुछ भी देख लो वहां पर जो progenies produce होंगी वो कैसे होंगी बच्छे? वो एक जैसी होंगी, ठीक है? चलिए सबसे पहले the most common modes of asexual reproduction seen in animals are as follows यह point बहुत important है यहाँ पर आपको major forms दिखाएं गई है बच्छे, जो majorly कित के अंदर मिलती है? individuals के अंदर मिलती है तो it is important, it is very very important बच्छो, first आता है हमारा fission fission का मतलब क्या होता है? fission का मतलब होता है तूटना chemistry बगएरा में पढ़ते है fusion reaction, fission reactions तो fission मतलब क्या होता है? fission मतलब होता है तूटना अब इसके examples है amoeba paramecium आप छोटी classes में diagram देख किया है कि एक amoeba होता है amoeba में जब nucleo-cytoplasmic ratio disturb होता है तो उस वो daughter cells में divide हो जाता है ठीक है? एक में सारी organelles आ जाती है एक में थोड़ी कम आती है लेकिन फिर फाइनली बना लेता है ठीक है बच्चे आपने यह से पढ़ा था तो fission का सबसे अच्छे example है amoeba fission की भी types होते है एक होता है binary fission एक होता है multiple fission amoeba favorable condition में क्या करता है binary fission करता है और unfavorable condition में क्या करता है multiple fission करता है तो यह example आपको लेन होने चाहिए next आता है आपका budding अब east के उपर आपने देखा कि east के उपर क्या होती है budding होती है east के उपर आपको Torula condition आपको देखने को मिलती है suppose that this is your east unicellular क्या है बच्ची यह पढ़ा चुकी हूं मैं बताए unicellular fungi है बच्चोई ठीक है आपने पढ़ा था 2nd chapter में 11th के यह क्या है बच्ची अपने जैसे देखो budding हो रही है यह बढ़िंग जो यह होती है बच्चे यह कैसी होती है equal होता है यह unequal होता है यहाँ पर unequal budding आपको देखने को मिलती है इस condition को कहता है Torula condition उचा जा चुका है नीट में तो important है ठीक है चालो कुछ हार्ट तो नहीं लग रहा ना first आपकर रहा है easy है ठीक है चलिए फिर हमने देखा sporulation sporulation में क्या होता है बच्चे sporulation बनते है spores spores के ओपर बनती है cyst wall मतलब की cyst जैसे structure बनते हैं जो की बहुत ही hardly covering होते हैं जो बहुत जादा unfavorable condition में भी survive कर सकते हैं favorable condition में यह reproduce हो जाता है जितने भी आपकी multiple fission में जो भी amoeba sporulation करते हैं और फिर finally favorable condition में जाकर reproduce कर देते हैं फिर है बच्चे fragmentation fragmentation मतलब क्या होता है? fragmentation मतलब होता है टूटना अब यह reason बहुत हो सकता है सबसे family example fragmentation का spirogyra spirogyra में जब mechanical injuries होती है तो एक spirogyra अपने आपको break कर लेता है sparogarabu जैसे structure होता है sparogarabu जैसे chloroplast होता है nucleus होता है तो यहां से suppose that यह टूट गया तो टूट करके जो fragment जमीन के उपर गिरता है वो क्या कर देता है फिर अपने आपको newly reproduce कर देता है next आता है बच्चो regeneration regeneration मतलब दुबारा से generation करना टाइब का होता है epimorphosis or morpholexis epimorphosis मतलब की जब 100% regeneration आपको देखने को मिले suppose that planaria की छोटे से हिस्ते से planaria अपने आपको पूरा reproduce कर सकता है तो वो किसका example है epimorphosis and second one is your morpholexis morpholexis मतलब क्या होता है बच्चो morpholexis मतलब होता है जब कोई part जो होता है वो पूरा बनने की कोशिश करता है ठीक है यहां पर आपको complete regeneration नहीं मिलेगा as for example आपकी body में एक ऐसा organ है जो अपने आपको regenerate कर सकता है बिताए कौन सा example है liver ठीक है तो liver के अंदर capability होती है regeneration की सबसे अच्छी example है यहां पर cniria reptail of this act cover हो गए सब चलो next आता है clones अब मैं बार बार यह टम बोल रही थी आपको मैंने समझाया भी था clones सबसे पहले asexual में आते हैं कि sexual में आते हैं clones आते हैं हमारे asexual में ठीक है organisms which are morphologically and genetically similar to the individuals आपको पता है जो की asexual reproduction में जितनी में progenies होती है वो एक दूसरे की कैसे होती है genetically और morphologically similar होती है इसलिए हमको क्या कहते है clones कहते है write down कर लीजे इसको important है कभी-कभी ZBSC में two marks में पूछ लिया जाता है what is clone ठीक है बच्चो तो कर लीजेगा next आता है specialized structures आपको पता है बच्चो these are the specialized structure which are very much useful in case of asexual reproduction asexual reproduction में यह जो specialized structures है as for example birds hydra आपको पता है hydra जो होती है कुछ इस type structure होता है यहाँ पे new hydra arise होता है यह तूट करके नीचे गिर जाता है और newly arise होता है तो hydra जो होता है बच्चे वो कहां से germinate होता है वो birds के थूँ germinate होता है तो ऐसे ही specialized structure है जो क्या करते है e-sexual reproduction में germination में useful होता है सबसे पहले आपको पता है zoo sports आपको पता है zoo sports formation करते है zoo sports कैसे थे बताए यह non motile थे zoo sports होते है motile sports है और इनसे क्या germination होता है conedia panicellium के उपर exogenously produce हो रही थी आपने पढ़ा था ascomycetes के case में ascomycetes fungus के case में क्या पढ़ा था अपनी conedia के उपर sorry penicillium के उपर conedia produce हो रही थी exogenously basal portion पे वहां पे क्या हो रहा था बच्चो जो conedia है वो germination में useful थी ठीक है birds hydra में और gemules आपको कहां देखने को मिलते है gemules आपको देखने को मिलते है sponges के अंदर यह one mark question आचुका है ठीक है cbse में भी आचुका है gemules formation कहां होती है तो आपने chapter 4 में पढ़ चुके है आप sponges के अंदर mono axon gemules पढ़ चुके है specules पढ़ चुके है तो यह gemules formation कहां होती है बिटा यह होती है आपकी sports के cases में चालिए next आता है vegetative reproduction सब लोगों का धियान यहां पर होना चाहिए काफ important चीज पढ़ने वाले हम लोग सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि vegetative reproduction क्या होता है vegetative reproduction वह reproduction होता है जो vegetatively अपने आपको reproduce करे देखो नाम में ही सब को छपा होता है अगर आप conceptually इन चीज़ों को पढ़ने की कोशिश करेंगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा vegetative reproduction वह reproduction जो vegetatively अपने आपको प्रेड्यूस करें मतलब plants का कोई भी हिस्सा अगर vegetatively एक plants को germinate कर रहा है तो वह reproduction कैसा है बच्चो वह vegetative है आप बताए vegetative reproduction asexual होना चीज़े या sexual होना चीज़े बताओ क्योंकि यहाँ पे single parental moment है बच्चे तो यहाँ पर क्या होना चीज़े यहाँ पर यह होता है आपका asexual reproduction यह question आपका आचुका है CBSC के अंदर कि बताएए why vegetative reproduction is asexual kind of reproduction because here only one single parent parent environment होता है यहाँ पर तो यह क्यों होता है बच्चे क्योंकि यहाँ पर आपका vegetative production हो रहा है कोई भी हिस्सा टूटेगा उसमें दो parents की तो environment नहीं होगी ठीक है सबसे पहले example है eyes in tuber आपको पता है जो potato होता है उसके उपर eye sticks निकली होती है axillary buds निकली होती है white kaleo का लगी वो क्या होती है eyes in tuber वहाँ से क्या होता है दूसरी germination होता है potato का तो सबसे इच्छे example है eyes in tuber potato फिर ginger के जो rhizomes होता है आपको पता है ना अधरक अधरक के नीचे कुछ धागर जैसा structure निकला होता है वो क्या होता है वो होती है हमारी rhizomes जो कि vegetative reproduction में बहुत जाधा useful होता है कोशन आ चुका है next होता है bilbil जो कि आपको अगेव में अगेव कौन सा plant है पढ़ा चुकियों में आपको अगेव होता है हमारा sting cherry plant runner होता है gladiolus में bulbs onion में onion आपको पता है onion और garlic क्या है fleshy leaves है onion और garlic are actually in fleshy leaves उपर जो होता है उपर जो कड़वा सा होता है white color का उसे क्या केता है bulb और bulb कि इसमें germination में helpful होता है बहुत जाधा vegetative reproduction में helpful होता है next आता है water hyacin terror Bengal इसके उपर question आ चुका है very very important आप water hyacin terror Bengal क्या है actually बंगाल के अंदर water hyacin एक plant होता है onion crassi abs यह इतना fastly vegetatively reproduce करता है अपने आपको पानी के अंदर ठीक है aquatic plant है तो पानी के अंदर इतना fastly reproduce करता है कि आप जुतना इसको हटाओगी उससे जादा इसको निलार कुरंजी भी कहते है तो इतना fast rate पर produce करता है तो बहुत दिक्कत हो जाती है इसको हटाने में 12 साल में एक बार फ्लावरिंग करता है इसका main problem यह कि जब इस पानी में ग्रो करता है तो यहां पर जितनी भी एकवेटेक लाइफ है उनके उपर कितना गहरा असार होगा नहीं आपर फिशल सर्वाइव कर पाएंगी ठीक है तो इसलिए इसको क्या कहा गया terror of Bengal चलिए next आता है sexual reproduction अब यहां पर बच्चे हमें phases पढ़नी है phases of growth सबसे पहले आती है juvenile phase juvenile आपने word पढ़ चुके है ठीक है पहले भी पढ़ चुके है कि juvenile sessions होते है जब कोई बच्चा जो होता है कोई गलती कर देता है कोई crime कर देता है तो उसको कहां पे लेके जाता है उसको juvenile court में लेके जाता है juvenile sessions होते है juvenile का मतलब यहां पर भी वही है juvenile phase वो phase होती है जहाँ पर आपको growth और maturity को attain करना होता है यह जो teenager वाली जो age है आपकी यह कैसी phase है? यह juvenile phase है याद रखना तब ही कह देते हैं कि आप इतनी शयतानी मत करो अभी तो juvenile phase में हो आप लोग कह देते हो ना लेकिन हम तो शयतानी करेंगे है ना? चलिए तो यह कैसी phase है बच्चे? यह phase है stage of growth and maturity next आता है reproductive phase juvenile phase की खतम होने के बाद और जब यह पूरी तरह attain हो जाती है तब क्या होता है? तब आती है आपकी reproductive phase reproductive phase में आपके जो reproductive organs होता है वो काफी ज़दा mature हो जाता है और fully capable होता है कि आप एक new baby को arise कर सके तो वो phase कैसी होती है हमारी reproductive phase होती है next phase होती है senescence phase आप जब reproductive phase खतम होने लग जाती है फिर कौन सी phase आती है बच्चे? reproductive phase खतम होने के बाद आती है senescence phase यहाँ पर क्या होता है? जितने भी organs हैं उनका deteriorations होने लगता है मतलब उनकी जो काम करने की शमता है वो खतम होने लगती है धीरे-धीरे आपकी growth age जो होती है वो old age की तरफ जाने लग जाती है और senescence age के बाद finally कौन सी phase आती है आपकी death phase फिर आती है आपकी death phase जब आपकी organs completely incapable हो जाते है काम करने के लिए ठीक है? तो reproductive phase को attain करने के बाद आपकी कौन सी phase है? senescence phase senescence phase में क्या होगा बच्चे? आपके जितनी भी organs थे वो क्या हो गया? वो negative growth की तरफ move करने लग जाते है महा पर आपको negative growth देखने को लग जाते है metabolic rate बहुत कम हो जाता है digestive यह सब चीज़े digestion हो गया, respiration ही, slow down होती चली जाती है और senescence stage के बच फाइनली कौन सी phase आती है? फाइनली आती हमारी death phase तो this is very much important चलीए, next पढ़ते है plant exhibiting unusual flowering phenomena अब plants के अंदर एक बहुत ही unusual सी flowering phenomena देखने को मिलती है हमारी bamboo में और strawberry lymphos कुंती है आना में bamboo में क्या होता है बच्ची, bamboo होती है आपने देखा है कि bamboo flowering करती है लगबग 50 से 100 साल बाद और फाइनली मर जाती है bamboo trees जो होते हैं एक ही बार reproduction करते हैं मतलब flowering phase में आते हैं यहाँ पर क्या होता है यह जनरली 50 से 100 साल बाद flowering करते हैं और फिर क्या हो जाता है फिर यह मर जाते है आपको पता है bamboo को use कितना होता है bamboo को use अचार बढ़ाने में उनका pharmaceuticals में कितना use होता है उसके लगड़ी कितनी जादा इंपोर्टेंट होती है कितना जादा furniture में हम उसका use करते हैं तो bamboo is a very demanding plant ठीक है all over India bamboo को use होता है आपको पता है तो bamboo जो होती है लगबग 50 से 100 साल बाद flowering करेगी और फिर क्या हो जाएगी मर जाएगी next होती है strobilanthus kuntiyana इसका नाम है निलार कुरिंजी आपने दिखा केरेला कर्नाटका में 2006 में क्या हुआ सारी की सारी जो वादियां थी महां पर जो घाटियां थी वो कैसे हो गई वो नीली हरी फूलों से ठग गई वो किसके flowers थे बच्चे वो strobilanthus kuntiyana के flowers थे और strobilanthus kuntiyana लगबग 12 साल बाद क्या करता है फिर से flowering करता है तो 2006 में flowering की है तो फिर कब करेगा आईए calculate कर ले न तो केरेला कर्नाटका में बहुत ज़दा टूरिस्ट आए इस चीजों को देखके काफे attractive चीज़े यहां पर लगी यह किसकी वज़ा से थी बच्चे strobilanthus kuntiyana नेलार कुरेंजी के वज़ा से और यह कब reproduce करती है लगबग 12 साल बाद चलिए next आता है बच्चे oestrus cycle दो टाइब की cycle होती है oestrus cycle और menstrual cycle oestrus cycle क्या होती है जब हमारा जितनी भी cyclical changes होते है ovaries में या ove duct में in case of non-primate mammals वो cycles कौन सी होती है वो हमारी oestrus cycle होती है कुछ भी tough नहीं है सिर्फ आपको यह learn करना है कि जब भी cyclical changes हो आपके ovaries में आपके ove ducts में in case of non-primate mammals वो cycles कौन सी होती है वो cycles होती है हमारी oestrus cycle जैसे rats sheep dogs, cows and tigers इसके example है बच्चे यह learn कर लेना important है next है बच्चे menstrual cycle menstrual cycle क्या होती है menstrual cycle होती है cyclical changes occurring in case of primate mammals मतलब ovaries में ove ducts में जितने भी changes हो रहा है वो आपके कहां हो रहा है वो आपके हो रहा है आपके primate mammals के cases में जैसे हम लोग है human beings हो गए apes हो गए monkeys हो गए लेकिन differences बस यहां पर यह है कि non-primate mammals में होता है यह primate mammals में होता है example यहां पर लिखे हो है monkeys, apes and human beings लिख लेना बच्छो बूल रेती हूं cyclical changes in the ovaries and ove ducts in case of primate mammals known as menstrual cycle examples are as follows monkeys, apes, human beings असे clear? चलिए next आते है continuous breeders continuous breeders क्या होता है बच्छो continuous breeders होता है कि वो breeders जो continuously मतलब throughout the life अपने आपको क्या करा है breed करा है ठीक है और seasonal breeders क्या होता है seasonal breeders वो breeders होता है जो seasonally अपने आपको breed करता है मतलब उनका breeding time होता particular time होता है उसी time पे वो क्या करेंगी अपने आपको breed करेंगे चलिए अब बताएं, human beings कैसे हैं, seizure breeders हैं, continuous breeders हैं मतलब कि एक particular season में देखके breed करेंगे, कभी भी कर सकते हैं, कभी भी बच्चे पैदा कर सकते हैं तो we are continuous breeders, हम कोई season नहीं, हमें यह नहीं होता कि सदी आएंगे तब ही breed करेंगे, अगर मी आएंगे तब ही breed करेंगे we can continuously breed, तो इसलिए हम लोग क्या बनते हैं, हम लोग है continuous breeders those breeders which are continuously sexually active throughout all seasons next is seasonal breeders, seasonal breeders की example से जैसे cows, buffaloes एक particular time पे ही अपने आपको seasonally breed करती है, ठीके बचे, चले तो seasonal breeders पढ़ चुके हैं, continuous breeders पढ़ चुके हैं, next हाते है अब है fertilization events, तो next आते है हमारा pre-fertilization events pre-fertilization events वो events होते हैं बच्चे, जो हमारा fertilization से पहले होते हैं यह ऐसे events हैं जो किसके प्रेयर होते हैं, जो हमारा fertilization कराने में बहुत ज्यादा helpful होते हैं तो pre-fertilization event basically दो type के होते हैं, सबसे पहले होते है बच्ची गेमीटोजनेसिस, पहले step, second step होते है आपका गेमीट ट्रांसफर, तो first step जो हो रहा है हमारा गेमीटोजनेसिस, इसका मतलब होते है, जेनेसिस मतलब होते है बच्ची, बनना और गेमीट्स, मतलब गेमीट्स की फॉर्मेशन होना, आपको पता है गेमीटोजनेसिस मतलब गेमीट्स की फॉर्मेशन होना, गेमीट्स की फॉर्मेशन क्यों हो रही है, थाकि वो आगे जागे क्या करे, वो आगे जागे फॉर्टिलाइजेशन करे, अब human beings के case में आप देखिए gametogenesis दो type की होती है females के अंदर अगर हम देखे उसको बोलता है oogenesis और males के अंदर अगर हम उसे देखे तो क्या बोलता है उसको spermatogenesis oogenesis मतलब क्या होता है oogenesis is the process of formation of ova जब हमारे follicles बनते हैं ova बनता है तो यह सब process किस में आता है oogenesis में एक important market thing यहाँ पर यह है कि जो oogenesis है वो आपके मदर के warm से ही शिरुवात उसकी हो जाती है जब आप कोई female baby मदर के warm में है वहाँ पर क्या होता है follicles बनने लग जाते हैं फिर follicles बनते हैं और puberty तक काफे जादा खतम भी हो जाते हैं जिसको हम follicular retrasia कहते हैं जो हम थर्ड चाप्टर में पढ़ेंगे लेकिन उससे पहले आपको यह important चीज़ देखनी है कि जो spermatogenesis है और जो oogenesis है यह दोनों process अलग-अलग है oogenesis female के case में होता है spermatogenesis male के case में होता है oogenesis मतलब follicles का बनना जो आपके mother के warm से ही शुरुवात हो चाती है spermatogenesis जो होता है वो होता है sperm formation आप जो sperm की formation होती है वो males के अंदर जो boys होते हैं उनके अंदर puberty के बाद आती है puberty के बाद क्या बनना शुरुवात होती है sperm स्बनना शुरुव होते है ठीक है आपको पता है gametes में तो टाइप के होते है homothelic हो गए heterothelic हो गए यह हम आगे पढ़ेंगे ठीक है next होता है gametes transfer gametes transfer एक बड़ी अच्छी phenomenon है बचे बहुत तरीकव से होती है आपने पढ़ा कि bryophytes के अंदर बॉटल मीडियम था आपने पढ़ा था कि bryophytes के अंदर जो आपकी biflagellates anthrozoids थी वो किसकी तरफ जा रही थी तैर करके ओवा की तरफ जा रही थी और वो मुवेंट कैसा था वो मुवेंट था आपका chemotactic क्योंकि वहाँ पर chemicals का यूज हो रहा था सुक्रोज जो था वो अट्रक्ट कर रहा था किसको आपकी biflagellate anthrozoids को जिमनोस पंप्स में भी आपने ये देखा कि air pollination होता है मतलब वहाँ पर water medium नहीं था वहाँ पर क्या हो रही थी एनिमो कोरी हो रही थी पड़ा दिया था ना जिमनोस पंप्स में याद कीजिए ते रिडोफाइट्स के अंदर आपने देखा कि वहाँ पर malic acid formation होती है और वहाँ पर क्या होता है multiflagellate anthrozoids तैर करके जाते हैं water medium में ओबा की तरफ जहाँ पर thousands of anthrozoids क्या हो जाते हैं जन्रेट हो जाते हैं या फिर इधर उधर चले जाते हैं तो उनको कोई roll ही नहीं होता है ठीक है चलो तो यह दोनों events होते हैं बच्छी आगे आते हैं gametogenesis, gametogenesis में दो टाइप के gametes बनते हैं homo gametes और heterogametes अब homo gametes क्या होते हैं homo gametes होते हैं हमारे gametes की formation होते है और जो gametes होते हैं वो कैसे होते हैं similar type के होते हैं male gametes पी similar होगा और female gametes morphologically दोनों कैसे होते हैं similar होते हैं और physiologically similar हो भी सकते हैं और dissimilar हो सकते हैं लेकिन morphologically कैसे होंगे दोनों similar होंगे जैसे सबसे अच्छा एग्जांपल है होवाम और स्पम्जोनों अलग अलग होती है, वहां पर आपको दोनों की फॉरमेशन कैसी होती है, और अलग होती है, जैसे ova हो गया females के case में और spumps हो गई आपके males के cases में तो वो gametes कैसे होंगे heterogametes और homo gametes का example क्या है आपकी alga and some fungi याद रखिएगा पूछ लिया जाता है कि homo gametes ऐसे gametes जो morphologically similar हो physiologically similar हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं heterogametes जो morphologically होते हैं physiologically होते हैं इसके example है some algae मतलब सारी almost सारी homo gametes होती है कुछ-कुछ algae जो होती है heterogametes होती है और some पंजाय इसमें example है human beings animals और दूसरे होंगे चले नेक्स्ट आता है male gametes and female gametes अब आपको पता है जो हमी distinctions पता चल गई है कि this is your male gametes and this is your female gametes तो उनको कैसे organisms में consider करेंगे हैं homo में या hetero में उनको करेंगे heterothelic gametes के अंदर heterothelic organisms के अंदर क्योंकि वहां पर कैसे आपको gametes एकने को मिल रहे हैं अलग-अलग इसलिए तो हम कह पा रहे हैं कि हाँ this is male gametes and this is female gametes आपको sexuality की बात करते हैं organisms में आपको पता है bisexual organisms कैसे होते हैं bisexual organisms वैसे organisms होते हैं जहां पर आपको male organs reproductive organs और female reproductive organs दोरो एक ही body में देखने को मिलते हैं जैसे आपने देखा earthworm के अंदर देख लीजे, sponges के अंदर देख लीजे, typeworm यह सब कैसे हैं हाँ इनके लिए एक अलग-टम का यूज होता है लेकिन ही कैसे है bisexual condition को show करते हैं तो आपको पता होना जीए कि bisexual कौन से होते हैं और unisexual कौन से होते हैं unisexual मतलब कैसे होता है unisexual मतलब जिनके पास एक type का ही क्या हो reproductive organ हो या तो उनके पास male reproductive organ हो या फिर उनके पास female reproductive organ हो आप plants के अंदर देखें आप प्लांट के अंदर एक example है staminate और pistillate का आपको पता है जिस प्लांट के अंदर आपको staminate formation देखने को मिल रहा है जिस फ्लावर के अंदर वो कैसे फ्लावर होंगी वो staminate flowers होंगी जिस flowers के अंदर आपको पिस्टिल देखने को मिल रहा है वो पिस्टिलेट फ्लावर होंगे या तो आपको staminate condition दिखेगी या पिस्टिलेट condition दिखेगी in case of unisexual plants but in case of bisexual plants both staminate and pistillate condition आपको एक ही plant के अंदर देखने को मिलती है next होता है homothelic monoecious आपको बता है homothelic या monoecious या कह सकता है bisexual homothelic monoecious या bisexual homothelic शो करता है bisexual conditions को जहां पर आपका male reproductive organ और female reproductive organ दोनों एक ही plant के अंदर होता है ठीक है चलिए इसके example है बच्चे cucurbits और coconuts next है heterothelic dicious हलक कि इसके examples काफी जाता है NEET में भी AIMS में और CBST में पर difference पोच ले जाता है कि बताइए monoecious और dicious में क्या difference है तो आप बता देंगे कि जहां पर staminate, pistillate condition, bisexual condition में देखने को मिले वो क्या होगा बच्चा? वो होगा हमारा homothelic condition example cucurbits and coconuts next आता है heterothelic dicious condition यहां पर आपको क्या होता है? आपको unisexual condition देखने को मिलती है बस याद रखने का homothelic, monoecious, bisexual लिए लिखा होगा है है heterothelic, dicious, unisexual यह तीनों words एक दूसरे को correlate करते हैं एक दूसरों जैसे ही properties show करते हैं यह papaya में यह date palm में आपको देखने को मिल सकती है इसका example है, बहुत अच्छा फिर आता है hermaphrodite अब hermaphrodite क्या होता है? hermaphrodite वो organisms होते हैं जिसके अंदर आपको bisexual condition देखने को मिलती है याद रखिएगा hermaphrodite organisms are those organisms which shows bisexual condition and what are the different examples? लिख लीजे, tapeworm, sponges और leeches ठीक है? तो याद करिए example tapeworm, sponges and leeches चले तो फिर आता है हमारा gimme transfer gimme transfer एक बहुत ही complicated phenomenon है बच्छो सबसे पहले आपको समझना है कि जो gimme transfer होता है वो majority of deployed organisms में क्या होता है? जहाँ पर आपको sin gimme आपको fertilization देखने को मिल रहा है वहाँ पर क्या होगा? gimme transfer भी होगा आप gimme transfer कैसे होता है? आपने देखा है कि inilgene, fungi या bryophytes, steridophytes water is the medium वहाँ पर medium कौन से है बचे? water है जहाँ पर क्या हो रहा है? fertilization water के थू हो रहा है water के थू क्या होता है? biflagellate anthrazoids जो होती है वो तैयर करके आती है और कहां पहुशती है? अपनी ovum के पास आपने देखा ब्रायोफ़ट्स के अंदर में biflagellate anthrazoids में बढ़ाया था आपको amphibians of the plant kingdom वहाँ पर आपने देखा कि जो biflagellate anthrazoids रिलीज होती है बहुत ही high number में अब वो high number में रिलीज होती है तो swim करके जाती है ovum के पास वो movement कैसा होता है? बच्चे chemo tactic और chemo taxes movement होता है क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पर sucrose formation देखने को मिलती है और sucrose की तरह वो काफी ज़दा attract होती चले जाते है इसलिए chemo tactic teridophyte में mellic acid formation आपको देखने को मुली जा multi flagellate anthrazoids क्या हो रही थी? ट्रांसफर की जा रही थी तो algae में, fungi में और यह आपका bribe fat, teridophyte यहां पर जो anthrazoids होता है वो water के तरह रवल करते है लेकिन आपको पता है कि ohm के पास पहुचना है इसलिए इनको बहुत thousand numbers में release के जाता है क्योंकि बहुत सारे क्या हो जाता है? fail हो जाता है आपके transference के दोरान next आता है बिटा आपने देखा sorry सबसे पहले आपने देखा गेमी transfer के दुरान water वाला case next है आपको पता है gymnose pumps के अंदर क्या हो रहा था? gymnose pumps के अंदर एक zero fighting adaptation थी कि वहाँ पर water का use ना हो करके क्या हो रहा था? air का use हो रहा था उसी लिए उस term को हमने बोल रहा था animo kori in case of angios pumps इसको कहते है animo phil वहाँ पर air का use हो रहा था अब आपको देखिए जो flowering plants होते हैं जैसे angios pumps वहाँ पर male gametes का career कौन होता है? pollen grains ठीक है? अब pollen grains को कहा पहुचना है? phenyl gametes के पास अब ये पहुचने के दुरान क्या होगा? यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा? pollination करवानी पड़ेगी pollination क्या होता है? बताए the transfer of pollen grain from the enter to the stigmatic surfaces called the pollination अब pollination में भी हमने इतने सारे cases पड़े हैं 11th K class में जो बच्चा जिसको याद नहीं है अब ही जाएगे 11th K lectures पर पढ़िए उन्हीं जाके तब आपको ये chapter समझ में आएगा वहाँ पर आपने देखा hydrophily क्या होता है? वो वैसा pollination जो पानी के थू हो रहा है entomophily जो insects के थू हो रहा है बढ़ा था ना animophily जो air के थू हो रहा है जैसे gymnosperms में होता है तो ये सब चीज़े क्या है? ये सब चीज़े क्या करती है बच्छे? pollination ठीक है? चलो gamete transfer अब आप देखेंगे male gametes को female gametes को human beings के अंदर भी transfer किया जाता है यहाँ पे भी बहुत specialized mechanism होती है इसको क्या कहता है coitus किया जाता है ठीक है आपको पता है sperm स्पर्म स्ट्रीलीज होती है female body के अंदर वजाइना के अंदर जब रिलीज होती है तो वजाइना का जो नेचर होता है वो बहुत ही acidic होता है as compared to sperms अब sperms के इसी है आपकी sperms है alkaline nature की इसी लिए उसको bicarbonate ions के अंदर semen के formation के दुरान भीज़ा जाता है ताकि वो क्या हो वो काफी अच्छे तरीके से मतलब मरे ना क्योंकि वजाइना कैसी है acidic है फिर आगे भी फर्दर भीज़ा जाता है इसी लिए जो male gamits है वो बहुत जादा numbers में release के जाता है next है आपका fertilization events अब fertilization और syngammy यह जो दो words है बेटा यह हम interchangeably use कर सकते है syngammy मतलब होता है fusion of gametes fertilization मतलब क्या होता है fusion of gametes तो इसको क्या है interchangeably use कर सकते है zygote formation होती है बच्चो zygote is the first cell यह पहली cell है यह पहली connective link है दो organisms के अंदर ठीक है zygote is the first cell first living cell है जो कैसी होती है बच्चे आपकी deployed होती है क्यों? क्योंकि यह male gamete और finger gamete के nuclei से fuse करके बनती है और यह zygote जो होता है फिर फर्दर क्या होता है बच्चे इसके अंदर क्या होता है mitosis होगा या meiosis होगा human beings के अंदर बताईए zygote के अंदर zygotic meiosis होती है algae के अंदर meiosis होती है इसके लिए reduction division हो जाता है लेकिन mitosis होती है कहाँ पर? human beings के अंदर है ना? तो zygotic meiosis आपको algae के अंदर देखने को मिली और human beings के अंदर क्या होता है ये आपका zygotic mitosis देखने को मिलती है zygotic mitosis होगी उसके बाद क्या formation होगा embryo formation होगा यानके embryogenesis formation वहाँ पर देखने को मिलेगी तो zygote पहले आपका embryo में change होगा morula, radula, ये सब stages आपको, blastula stages आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी ठीक है चलिए अब आता है parthenogenesis, parthenogenesis क्या होता है parthenogenesis एक ऐसी process है जहाँ पर female gamete का production होता है और female gamete ही पूरे की पूरे newly arise organisms को produce कर देता है मतलब कि यहाँ पर कोई fusion नहीं हो रहा है बच्चो important चीज याद करने की है, यहाँ पर fertilization नहीं हो रहा है मेरी nucleus को कोई काम नहीं है, आपका female gamete जो होती है वो completely क्या कर देती है, एक पूरे के पूरे organisms को completely arise कर देती है, ठीक है? चलिए इसके examples है, honey bees, turkey, rotifors अब दो type के fertilization होता है, external fertilization और internal fertilization external fertilization क्या होता है? external fertilization वो fertilization होता है जो externally हो, ठीक है? यहाँ पर body के अंदर male gamete और female gamete fuse नहीं करेंगे, वो कैसे करेंगे fuse? बाहर करेंगे जैसे बहुत सारे आपने amphibians में देखा है, male gamete और female gamete को बाहर discharge किया जाता है, फिर finally एक zygote बनता है, zygote एक mucilaginus covering के अंदर होता है ताकि वोस में desiccation ना हो जाए, है ना? तो वहाँ पर कैसा fertilization है? external fertilization है, internal fertilization है बच्चो जो body के internally होता है, आप जैसे human beings का example देखाओ, human beings के अंदर nine months के बाद delivery होती है, तो patrulation time नौ महीने का होता है नौ महीने के दुरान क्या होता है बच्चे? proper development होता है बेबी का, ममा के mom में, है ना? वहाँ पर उसको खाना दिया जाता है, food दिया जाता है, oxygen दी जाती है, वहाँ पर excretory changes होते हैं, ठीक है? तो यहाँ पर आपको, अच्छा, आप मुझे बताओ, proper care आपको external fertilization में देखने को मिली है, internal में मिली, proper care आपको internal fertilization में देखने को मिली, और जो care है, यही एक reason है, कि internal fertilization में chances of survival कितने होते हैं, बहुत ज़्यादा high होते हैं, है ना? तो internal fertilization में chances of survival के हैं, बच्चे? बहुत ज़्यादा high है, as compared to external fertilization, ठीक है? यहाँ पर आपको calcareous eggs formation देखने को मि होती है, external में, और internal में पूरा का पूरा एक intact baby देखने को मिलता है, यहाँ पर chances of survival बहुत ही कम है, external में, क्योंकि उसे बाहर की, बाहर की चीज़ों से external factor से बहुत ही ज़्यादा खत्रा होता है, है ना? और internal fertilization में chances of survival very much high. एक question आता है, बच्चे? कि why male chemiates produce in large quantity? अब आपको आस्वा करना है, कि आपने देखा, bride fights के अंदर, teido fights के अंदर, यह human things के अंदर, male gamits जो है, वो इतने high number पर produce हो रहा है, क्यों? What is the reason behind this? बताईए, the reason behind this, कि जो male gamit होता है, आपको पता है, जो female gamit है, वो तो static है, वो अपनी एक जंगा पर fix जाए, लेकिन motile gamits जो होता है, वो होता है आपकी sperms, और non motile कैसे होता है? आपकी ova, in majority of organism, बलकि कुछ-कुछ algae होती है, जहां पर आपको male gamits और female gamits zone हो, motile form मे देखने को मुलता है, लेकिन in majority, in majority, क्या देखता है, male gamits बहुत जादा high number में produce होता है, ताकि वो properly पहुच सके, क्योंकि पहुचने के दोरान बहुत जादा male gamits होता है, वो destroy हो जाता है, next आता है, post fertilization event, post fertilization events क्या होता है बच्चो, आपने देखा, pre क्या था? फर्टिलाइजेशन से पहले बनने वाले process, post क्या है बच्चे, फर्टिलाइजेशन के बाद वाले process, तो pre-fertilization और post-fertilization में यही difference है, कि fertilization हो चुका है, zyagot बन चुका है, अब zyagot के बाद क्या बनेगा, embryo, और इसी process को क्या कहते है, embryogenesis, मतलब कि embryo formation होना, embryo यहाँ प पता है, कि embryo तभी बना है, जब zyagot के अंदर mitosis होनी है, अगर meiosis होती है, तो वहाँ पर zygotic meiosis हो जाती, और embryo formation आपको नहीं देखने को मिलता है, embryo आपको उनी organisms में देखने को मिलता है, जहाँ पर zygotic meiosis absent होती है, और उन organisms को कहते है, embryo phyta, जैसे embryo वाले plants आपने देखे, तो embryo genesis process समझ में आ गया बच्चो, embryo genesis process को हम chapter 3 में बहुती descriptive form में देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे कि inner cell mask क्या होता है, embryo में, trophoblast क्या होता है, तो दोनों चीज़ों का रोल होता है, अलग-अलग, यहाँ पर हम देखेंगे, फिर आते है oviparis and viviparis, अब oviparis organisms क कौन से organisms होते हैं, जो egg laying होते हैं, आपने देखा है reptiles, कैसे होते हैं, egg laying होते हैं, इनकी जो egg की covering होती है, वो calcareous shell से बनी होती है, ठीक है, calcium carbonate से बनी होती है, और बहुत ही tough सा structure होता है, जैसके अंदर पुरा कपुरा baby produce होता है, viviparis यानिके viviparity शो होती है, जब बेबी को inside the warm रखा जाता है, जैसे human beings है, apes हो गए, यह सब क्या हैं बचे, यहाँ पर बेबी को warm के अंदर रखा जाता है, तो आपको पता है, इसके अंदर भी chances of survival कहां पर जाता है, viviparity में या oviparity में, viviparis में क्या होगा बचे, viviparis में chances of survival is very much high, why? क्योंकि इसको proper care में रखा जाता ह है, है ना, inside the warm, यहाँ पर आपने देखा, human beings के अंदर, placenta होती है, सारे structures होते हैं, waters, water fluids होते हैं अंदर, तो hormones होते हैं, यह सब चीज़े क्या है, वीवी को protect करने के लिए, तो protection very much high, protection बहुत जादा है in case of viviparis organisms, and oviparis जो egg laying organisms है, आपको क्या करने हैं, दोनों के examples लिखने हैं आपको मैंने समझा दिया है, oviparis क्या होते है, viviparis क्या होते है, ठीक है, चलिए, next आते हैं बचे, post fertilization events in the flowery plant, this is very much important, यहाँ पर क्या होते हैं, post fertilization, embryo बन किया है, ठीक है, अब यहाँ पर seed formation हो लिए है, seed formation के दुरान आपने देखा, कि जो pistil है, वो as it is रहता है, intact रहता है अपनी position में, saples, petals, stamen, गिर जाते हैं, ठीक है, saples, petals, stamen, wither off and fall, बेटा, बहुत important lines है, आप as it is इसको लिख लीजे, next आता है, zygote becomes embryo, post fertilization event के दुरान, zygote किस में change हो जाएगा, आपका, embryo में change हो जाएगा, ovules क्या बन जाएगे, बच्चे, आपके seed बन जाएगे, ovary क्या बन जाएगे, आपकी fruit बन जाएगी, seeds terminate under favorable condition, आपने देखा, पोस fertilization events के दुरान, ovules के जो structure है, वो किस में transform हो जाता है, आपका seeds में, क्योंकि ovules में macropyl था, macropyl क्या कर रहा था, meal gametes को enter कर रहा रहा था, 11 में पढ़ चुके हैं, और fruits के अंदर macropyl का case क्या होता है, seeds के अंदर क्या होता है, यहाँ से oxygen water अंदर जाता रहता है, ठीक है, तो macropyl का rule देखा आपने, ovary जो है, वो fruit में हो जाएगी, अब ovary wall जो होती है, testa, treatment, integrements जो थे अपने पड़ी, वो किसमें convert हो जाता है, वो pericarp में convert हो जाता है, पेरी capped को कहते है, ovary wall, फीक है, जो ovary wall होती है, वो holy फ्लेशी ही हो सकती है, और dry भी हो सकती ही, holy जिसमें water content बहुत जाद होता है जिसे mango की होती है ठीक है mango हो गया आपका banana हो गया सब कैसी walls है fleshy walls है तो seeds कैसे germinate करता है favorable condition में जब उसको proper air proper oxygen proper food मिलेगा तब जाके वो क्या करेगा अपने आपको germinate करेगा चलिए बच्चे यह chapter खता हुआ है तो काफी चोटा chapter था important था ठीक है और आपने देखा यहाँ पर आपने आज fertilization events देखे उससे पहले pre-fertilization events देखे post-fertilization events देखे उससे पहले आपने देखा कि life span क्या होता है किसी भी organisms की जीने की और माने की उम्रे विधी जितनी भी होती है वो life span के लाती है first chapter पर आपके कुछ diagrams दिये हुएं आपको क्या करना है सबकी life span दिखनी है fill up करनी है learn करना है उसके पाद हमने reproduction पढ़ा है कितने types का होता है asexual कितने types का होता है तो काफ़ी important chapter है काफ़ी easy chapter है और मैं आज आपको homework दे रहे हुँ बच्चे यह chapter आज आपको NCRT से जाके cover करना ठीक है कोई भी problem हो प्लीज आप हमें comment section में बताइए और प्लीज ऐसे यह में support करते रहे हैं जैसे आप कर रहे हैं हमाई lectures को जादर सादर spread कीजिए ताकि सबकी help हो सके thank you so much पिच्चे thank you